Hello guys, welcome to Greens Buddha. Guys आज एक छोटा सा टिप लेकर के आया हूँ आप लोग के लिए मैं। बहुत इंपॉर्टेंट टिप्स हैं। क्या होता है कि कई बार लोग हमसे bonsai परचेज़ करते हैं तो उस केस में उसके अंदर कुछ कमियाँ आने लग जाती हैं, जैसे कि थोड़ा सा ड्राई होने लग जाता है प्लांट। और एक्चुअली क्या होता है, bonsai बहुत शैलो पॉट्स के अंदर बनाए जाते हैं, छोटे छोटे ट्रेज के अंदर बनाए जाते हैं। तो आज का जो वीडियो मेरा है इसी टॉपिक पे रहेगा कि इस टाइप के पॉट के पॉट के अंदर हम नमी कैसे बरकरार रख सकते हैं। ऐसा है कि आपको दो टाइम पानी देना पड़ता है ऐसे केस के अंदर। जो भी bonsai पॉट आपके पास रखे हैं, जैसे कि मैं दिखाता हूँ आपको, ये सारे शैलो पॉट वाले हैं, मतलब कि bonsai ट्रे वाले मतलब ऑप्शन है यहाँ पे जितने भी हैं। ऑफकोर्स bonsai जो होती हैं वो बहुत छोटे छोटे पॉट्स के अंदर लगाई जाती हैं, तो इन पॉट्स की जो गहराई होती है बहुत कम होती है। तो विंटर में और रेनी सीज़न में तो ठीक है, चल जाता है इसके अंदर काम, लेकिन कभी कभार क्या होता है कि इन इस टाइप के जो हमारे bonsai होते हैं, जैसे कि बहुत सारे एवरग्रीन bonsai होते हैं, बहुत ज़्यादा पानी वाले bonsai होते हैं जो जिनकी पानी की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा होती है, जैसे कि ये हमारा प्रेमना हो गया, कैजुरीना हो गया, फाइकस हो गया। तो इन सब टाइप के bonsai के अंदर नमी को मेंटेन करना बहुत ज़रूरी होता है। जैसे कि ये वाली bonsai है, इसके अंदर जो soil हमने यूज़ किया है काफ़ी अच्छे तरीके से यूज़ किया है, वेल ड्रेन्ड है और इसके अंदर ह्यूमस कंटेंट बहुत ज़्यादा है। ये जो अंदर लगाई गई है चीज़ें, खाद ज़्यादा डाला गया है जैसे कि अंदर मॉइस्चर बनी रहे। लेकिन क्या होता है, इवेपोरेशन बहुत जल्दी होती है और हल्का सा धूप क्या खिलता है, दो तीन घंटे के अंदर ये जो मिट्टी होती है मतलब शुष्क हो जाती है, ड्राई हो जाती है और प्लांट की पत्तियां जो है उतनी अच्छी ग्रोथ नहीं ले पाती है। अगर इस टाइप के आपको पत्ते चाहिए कोई भी प्लांट के अंदर, ये प्रेमना का bonsai है, अगर आपको कैजुरीना में भी देखना है, पत्तों का ज़्यादा ग्रोथ पाना है, प्लांट आपका मेंटेन रहे, तो उस केस में आपको एक छोटा सा काम करना पड़ेगा, इसके अंदर मॉस लगाना पड़ेगा, मल्चिंग करना पड़ेगा। आपका फाइकस हो गया, फाइकस में आप मल्चिंग कर सकते हैं moss grass की मदद से। moss grass हो गया, जूट बैग हो गया, जो भी ऑप्शन आपके पास है तो उनकी मदद से आप मल्चिंग कर सकते हैं। और फाइकस, प्रेमना, आपका कैजुरीना और फाइकस की जो भी वैरायटी है, जैसे कि बर्ड, पीपल, पिलखन, लिपस्टिक फाइकस और सेल्टिस हो गया, ऐसे ऐसे ऑप्शन है, वैक्स मल्फीजिया हो गया, बहुत सारे प्लांट्स हैं जो कि पानी की रिक्वायरमेंट बहुत अच्छी होती है, उनमें नमी ज़्यादा चाहता है जो आपका bonsai होता है। <clears throat> तो उस केस में आपको मल्चिंग करना पड़ता है। तो मल्चिंग करने के तरीके मैं आपको बताने वाला हूँ moss grass को किस तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं इन सब bonsai के साथ। जैसे कि मेरा ये bonsai है, तो यहाँ पे किस तरीके से हम लोग moss grass को लगा सकते हैं। moss grass को लगाने के दो तीन तरीके हैं, मैं आपको शेयर करना चाहूँगा। तो गाइज़ ये स्फैग्नम मॉस है, moss grass है, सूखा हुआ मॉस होता है जो कि पहाड़ी क्षेत्रों में पाया जाता है। ये जो होता है बेसिकली नमी को सोखने के लिए होता है, कहीं भी आपको यूज़ में आ सकता है ये moss grass. तो bonsai में बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं हम लोग। बहुत सारे ऐसे प्लांट्स होते हैं, जैसे अभी मौसम थोड़ा धूप वाला होगा तो उसके अंदर इस moss grass का उपयोग किया जाता है। जैसे कि अभी फ़िलहाल इस moss grass को यहाँ से मैं ढक दूंगा, ये जो प्लांट है, यहाँ पे बहुत सारे मेरे पास प्रेमना के बोंसाई हैं छोटे पॉट के अंदर, तो सभी में इसकी आवश्यकता पड़ेगी। जैसे कि आपको मॉस यहाँ पे इस तरीके से आपको मल्चिंग करना है। एक तरीका तो ये हो गया, डायरेक्ट मल्चिंग होती है इसमें, आप सीधा moss grass को आप अपने टॉप लेयर पे रख सकते हो। इससे क्या होता है कि आपका प्लांट जो है अंदर इसके पॉट के अंदर आपका जो प्लांट को नमी अच्छी मिलेगी और नमी हमेशा बरकरार रहेगा, इसमें बना रहेगा। और ये ज़्यादातर एक्टिविटी गर्मियों में की जाती है, हालांकि अभी तो गर्मियाँ पड़ी पड़ती रहती हैं, अक्टूबर तक इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत रहेगी, अक्टूबर नवंबर तक आपको इसकी ज़रूरत महसूस होती रहेगी। उसके बाद क्या होता है, सर्दियों में पानी वैसे भी कम आवश्यकता होता है, हालांकि जब घर में हम गार्डनिंग करते हैं छत के ऊपर तो वहाँ पे सर्दियों में भी सूख जाता है। तो ऐसा आप करके रखेंगे तो आपके प्लांट्स के अंदर गर्माहट भी बना रहेगा और नमी भी बनी रहेगी, आपका प्लांट बहुत सुंदर तरीके से ग्रो होता रहेगा। तो moss grass का ये नीड होता है लगाने का। तो यहाँ पे इस तरीके से आप ढक दो, लेकिन इस केस में क्या होगा, आपका जो moss grass है बहने का ज़्यादा खतरा रहेगा, आपका moss grass जो है बह जाएगा, समझ गए। तो आपको ये मॉस जब आप पानी डालोगे, वाटरिंग करोगे, तो मॉस क्या होगा, इस गमले से गिरता रहेगा। तो आपको क्या करना है, इसको साइड साइड से पहले तो लॉक कर देना है। जितना भी आपने moss grass डाला है मिट्टी के अंदर आप इसको फंसा दो। आप इसको चाकू की मदद से, कोई आप, आप आपके पास स्क्रू ड्राइवर होगा, पेचकस होगा, ऐसे टूल्स आप डिज़ाइन करो और इसको अंदर तक फंसा दो। एक तो ये तरीका होता है। इस तरीके से आपको प्रॉपर तरीके से बिठाना है। बिठाने के बाद आपको बहुत अच्छे तरीके से यूज़ में होने वाला है ये। अब क्या होगा, इस पॉट के अंदर ये moss grass नमी बनी रहेगी। दूसरा तरीका गाइस मैं बता दूं, जैसे कि कोई भी पॉट है उसके अंदर आपके पास कम मिट्टी है, जैसे कि ये वाला हो गया, इसको moss grass को डाल डालने का एक और तरीका है। इसमें डबल मल्चिंग हम लोग यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आपको टॉप लेयर हटाना है अपने soil का, जैसे टॉप लेयर आपको अच्छा खासा हटा देना है। टॉप लेयर हटाने के बाद आप इसको इसके अंदर गोबर से आप रख सकते हो। ये गोबर हो गया, गोबर का खाद हो गया, वर्मी कंपोस्ट हो गया, पत्तियों का खाद हो गया, जो भी आपको लेना है मिश्रण। इससे क्या होगा, आपका डबल डबल काम हो जाएगा। एक तो ये फर्टिलाइज़र को डिकम्पोज होने में बहुत सहायता होगी। इस तरीके से आप फर्टिलाइज भी कर सकते हो अपने प्लांट के अंदर। ये बहुत ही अच्छा ट्रिक है। आपको अगर प्लांट की हेल्दी ग्रोथ चाहते हो तो आप ये टॉप लेयर को बिल्कुल फर्टिलाइज़र सब भर दो। अब क्या होगा, ये फर्टिलाइज़र आपने ऐसे ही छोड़ दिया तो सूख जाएंगी, ड्राई कंडीशन में आ जाएंगे ये फर्टिलाइज़र, और प्लांट को इसका न्यूट्रिशन ज़रा सा भी नहीं मिलेगा, बहुत कम न्यूट्रिशन मिल पाएगा। तो अगर आपने गोबर का खाद यूज़ करते हो अपने bonsai के साथ या फिर किसी भी प्लांट के साथ, तो इस तरीके से आप गोबर की खाद से अच्छा खासा गोबर मैंने डाल दिया इसके अंदर, खाद बिल्कुल डिकम्पोज्ड है, एकदम सड़ा हुआ है। और अब क्या होगा, ये ड्राई हो जाएगा और पानी जब भी डालूंगा बह जाएगा, तो इसका ज़्यादा बेनिफिट मेरे को प्लांट में नहीं मिल पाएगा। इस तरीके से आपको गोबर के खाद को डाल देना है अपने प्लांट के अंदर। उसके बाद moss grass की मदद से ये जो moss grass है, इस moss grass की मदद से आपको ढक देना है। तो एक इस तरीके का moss grass का यूज़ हुआ, बहुत शानदार यूज़ है। मोस्टली जो मेरे bonsai होते हैं, खास करके कैजुरीना में, अगर आपने कैजुरीना में से परचेज़ करा है या प्रेमना, तो उसके अंदर ये ज़रूर करो। ये बहुत ही बेनिफिशियल है आपके प्लांट के लिए, बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। आपने ऐसा अगर कर दिया, इस, इस तरीके का ट्रिक यूज़ करते हो तो क्या होगा, पहली बात गोबर आपका जो है प्लांटर से आपके bonsai पॉट से बहेगा नहीं, बाहर जाएगा नहीं। खाद बेसिकली मैं खाद की बात करूँ, कोई भी खाद आप डालते हो आपके प्लांटर से बाहर नहीं बहेगा, बाहर गिरेगा नहीं, तो आपका इसके अंदर सारे जो फर्टिलाइज़र हैं वो यूज़ हो जाएंगे, इसी के अंदर, इसी के अंदर इस्तेमाल हो जाएंगे। जैसे मैं यहाँ पे मल्चिंग कर दे रहा हूँ, और इससे एक और होगा, अंदर ठंडक बनी रहेगी, गोबर को और ज़्यादा डिकम्पोज होने में अंदर बायोलॉजिकल एक्टिविटीज़ जो चलती हैं, इसको सड़ाने गलाने का और जो काम हो रहा होता है, तो इससे क्या होता है, बहुत ज़्यादा ऊर्जा मिलेगा आपके प्लांट को। अंदर क्या है देखिए, गोबर ढक गया है, ना इसको हवा लग रही है, ना ही इसको एयर सर्कुलेशन ऑफकोर्स है इसके अंदर बन रहा है, लेकिन क्या है डायरेक्ट सन एक्सपोजर से बचा रहेगा, तो इसमें छोटे छोटे कीड़े जो हैं इसके अंदर छोटे छोटे कीड़े पनपेंगे और आपका प्लांट जो है अंदर उसको नाइट्रोजन की कमी नहीं होगी और भी छोटी छोटी जो चीज़ें आवश्यकता होती है आपके प्लांट को, ये पूर्ति करता रहेगा। तो ये हो गया लॉन्ग ड्यूरेबल। इसके अंदर क्या होगा, प्लांट की आपने मल्चिंग भी कर दिया, आपने moss grass लगा करके प्लांट की मल्चिंग भी हो गई यहाँ पे इस तरीके से, और नीचे गोबर डाल दिया तो डबल बेनिफिट, गोबर जो है इसको बेनिफिट देता रहेगा लंबे समय के लिए, साल भर के लिए आपकी छुट्टी हो गई। आप साल भर तक इसमें फर्टिलाइज़र मत डालो, आपका प्लांट जो है बहुत बहुत ढंग से चलेगा। तो ये किसी भी तरीके में आप यूज़ कर सकते हो, आप नॉर्मल गार्डनिंग में यूज़ कर सकते हो, आप bonsai के साथ यूज़ कर, bonsai के साथ तो एकदम बिल्कुल बहुत सूटेबल है। आपको गर्मी में कोई दिक्कत नहीं होगी। जैसे गर्मी में क्या होता है कि हमारा प्लांट सूख जाता है, ख़राब हो जाता है, तो गर्मियों के लिए बहुत उपयोगी है। और अभी बरसात ख़त्म ही हो गया ऑलमोस्ट, तो अभी भी इसका यूज़ है। अभी एक डेढ़ महीना इसका यूज़ होगा, पूरा सितंबर है और पूरा अक्टूबर है और इवन मिड नवंबर तक इसका यूज़ आएगा, ठीक है ना। जैसे कि यहाँ पे देखिए ये वाला पॉट ड्राई हो गया, लेकिन नमी होनी चाहिए इस प्लांट के अंदर, पानी नहीं डला, ड्राई हो गया, तो ऐसे कंडीशन में क्या होता है, प्लांट उतना हेल्दी ग्रोथ नहीं पकड़ता। हमें लगता है कि सब ठीक है, ओके, नहीं, इसको नमी चाहिए, नमी यहाँ पे बनी रहनी चाहिए। खास करके इस टाइप के जो पौधे होते हैं एवरग्रीन टाइप के जिसके पत्ते होते हैं, आप इसको लॉक ज़रूर करो, यहाँ से मिट्टी हटाना होता है, टॉप लेयर हटाओ, फिर गोबर डालो, फिर इसको आप इस तरीके से मॉस डालो और कोशिश करो कि पेचकस की मदद से इनको अंदर पेनिट्रेट करना है, अंदर घुसा देना है, मतलब बोना है। ये एक तरह से बुआई हो जाएगी और ये मॉस ग्रीन होने के भी चांसेस आपके बढ़ जाएंगे। आप पेचकस की मदद से इसको ऐसे से दबा दबा करके अंदर डाल दो, अंदर लॉक हो जाएगा पूरा सिस्टम, मिट्टी भी बहने से रुकेगा और आपके प्लांट के अंदर नमी भी बनी रहेगी। तो इस तरीके से आप अपने प्लांटर के अंदर किसी भी टाइप का bonsai हो उसके अंदर आप मल्चिंग कर सकते हैं, moss grass का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये सारा moss grass का यूज़ करने का ट्रिक है गाइस। कैसा लगा मेरा ये ट्रिक? इस तरीके से ऑफकोर्स आप सबने यूज़ किया होगा, लेकिन दूसरा वाला ट्रिक काफ़ी बेनिफिशियल है और मैं बता दूं, हर एक bonsai के साथ आप इस moss grass को यूज़ करो, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप bonsai बनाने में रुचि रखते हैं, कोई भी ग्रीन वाले पौधे आप यूज़ करते हो तो इसमें मस्ट है, बहुत ज़रूरी है। अगर आपका अवेलेबल नहीं है तो जूट बैग यूज़ करो, लेकिन इस टाइप से मल्चिंग करते हैं, इवन मैं भी करता हूँ। अभी क्या है, ये सारे रिपोर्ट हुए हैं तो अभी नहीं हुआ है, कल परसों तक में सब में इसमें मल्चिंग की जाएगी। ओके गाइस, ये इन्फॉर्मेशन कैसा लगा आप हमें ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स के अंदर, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आप नए हैं तो फर्स्ट टाइम वीडियोस को देख रहे हैं तो लाइक करें और शेयर भी कर, करें और सब्सक्राइब भी कर लें हमारे चैनल को, जिससे कि हमारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स जो हैं bonsai के बारे में आपको मिलता रहे और इसी तरह आप bonsai बनाते रहें। ओके, मिलते हैं नए इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए GREENS BUDDHA की तरफ से नमस्कार।